हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चनल अरद्या आरेस एकडमी में दोस्तों पूरे भारत वर्ष में जितनी भी परतियोगी परिक्षाएं आई जित होती है उन्हें सभी परतियोगी परिक्षाएं के लिए पॉलिटिकल साइंस के टोपिक वाइज टोप इंपोडेंट प्रेशनों की सीरीज श्टार्ट की गई थी जिसमें राजनीती विज्ञान में दोस्तों अपने 20 टोपिक हैं वो कंपलीट हो चुके हैं और क्या-क्या वो कारिय करती थी तो दोस्तों आज मैं आपके लिए संसद्य समीतियों से समंदिते टोप पचास प्रेशन लेका आया हूं जो आपकी परतियों की परिक्षा के लिए अतियंत महेतोपूर्ण है दोस्तों अगर आपने पिछली 20 टोपिक यान की 20 कलासे हैं वो अलग-अलग टोपिकों की हैं अगर आपने उन कलासों को नहीं देखा है तो दोस्तों अप ले लिस्ट में जाएए वहाँ पर आपको फोल्डर मिल जाएगा पॉल्टिकल साइंस टोपिक वाईज क्यूसन के नाम से तो आप वहाँ जाके सारी की सारी कलासे हैं वो जरूर देखें तो दोस्तों अरद्यारेश एकेडमी के यूटुब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें तो चलिए दोस्तो दोस्तो शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रेशने देखिए पहला प्रेशन आता है भारत में नई संसद्ये समीती प्रणाली की सुरुवात कब हुई भारत में नई संसद्ये समीती प्रणाली की सुरुवात कब हुई तो दोस्तो इसका Reynolds का प्रेशно ya 329 था dated भारत में संसदिय समीतिय प्रणाली की सुरवाथ निम्न writers की सिफारी स्टेश किया गया था देखें भारत में नई संसदिय प्रणाली की सुरवाथ तो125 में हुई थी लेकिन दोस्तो अभ अपने को यह बताना है कि इस प्रणाली जो शुरुवात है वो किसकी सिफारिस पर की गई थी तो दोस्तों ये की गई थी संसद की नियम समिती संसद की नियम समिती के सिफारिस के आदार पर दोस्तों ये संसद ये समिती प्रणाली की सुरुवात की गई तो इसमें सी नंबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो संसद्य प्रणाली समीती के तहत 12-04-93 में इस्वी सें कितनी समीतीयों ने कारिय करना शुरू किया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तो 14 समीतीयों ने कारिय करना प्रारणाव किया बिल्कुल सहिंत्तर वह जाएगा आगे आगे देखे चार नमबर का प्रेस ने संसद की कितने प्रकार की समीतियां होती है संसद की कितने प्रकार की समीतियां होती है तो वो होती है दोस्तो इस्ताई समीति और तदर्त समीति ये दो प्रकार की दोस्तो समीति होती है तो इसका right answer हो जाएगा, इसमें C number का option उपराउकते है, दो no, ठीक है, तो इसका right answer, C number option बिल्कुल सही उतर, आगे देखे, निम्नलिकित में से कौन इस्ताई समीति है, यहाँ पे पुछा गया है, कि मैंने भी आपको बताया था दोस्तों, दो समीतिया होती है, एक तो तदर् समीति, लोक लेखा समीति, और नियम समीति, यह तीनों समीतिया है, यह दोस्तों इस्ताई समीति है, तो इसका right answer हो जाएगा, D number का option उपराउकते है, सभी, आगे देखे, 6 number का प्रेस निम्नलिकित में से कौन तदर्थ समीति है, तो कौन तदर्थ समीति है, तो यहाँ पे देखे, तदर्थ समीति के बारे में पूछा गया कि कौन सी तदर्थ समीति है, तो वो है प्रवर समीति, प्रवर समीति है, यह दोस्तों तदर्थ समीति है, बाकी याची का समीति, विशे साधिकार समीति, और आवाज समीति, यह इस्ताई समीति है, ठीक है, तो यहाँ पे परवर समिती है ये तदर्थ समिती है तो इसमें D नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा साथ नंबर का प्रेशन है इसमें देखिए किस समिती को इस्ताई मितवेता समिती भी कहा जाता है A number का option बिल्कुल सही उत्तर है, हो जाएगा, आगे देखिए दोस्तों इसमें 8 number का press ने, प्रांकलन समीति में कितने सदस्य होते हैं, तो देखिए, प्रांकलन समीति में कितने सदस्य होते हैं, ये अपने को बताना है, तो यहाँ पे देखिए, 9 number के person में देखिए, क्या दोस्तो तीस सदस से होते हैं सी नंबर का उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा दोस्तो यह प्रस्ण है यह काफी ज्यादा मैतोपूर्ण है पॉलिटिकल साइंस के अंदर ठीक है और यह जब सभी प्रस्ण में आपको करवा रहा हूं यह दोस्तो पूरे भारत वर्ष मे जितनी भी प्रतियों की प्रिक्षा है आई जी तो यह उनमें यह प्रस्ण पूछे जा चुके हैं इसलिए और भी ज्यादा मैतोपूर्ण हो जाते हैं आपके लिए तीस नंबर का प्रस्ण है इसमें देखिए तीस सदस यह प्राकलन समीती संसद के किस सदन की समीती है तो इसमें A नमबर का उप्षन बिलकुल सहीद्तर हो जाएगा आगे देखें निम्नलिकित में से कौनसी एक सबसे बड़ी संसदिय समीति है तो कौनसी एक सबसे बड़ी संसदिय समीति है तो मैंने अभी आपको बताया सबसे ज़्यादा जो 30 सदस्य है वो दोस्तो प्राकलन समी मैं यानिival कि सबसे बड़ी संसदिय समीति कौनसी हो गई प्राकलन समीति बिलकुल सहीद्तर हो जाएगा ग्यारा निम्बर का प्रशन है इसमें इसंपे देखें प्राकलन समीति का क्या अर्थ है तो यहाँ पर देकिए देश की आर्थिक इस्तति पर संसद पने आर्थिक स संसद के प्राकलनों के प्रस्टुत करने के प्रारूप के विश्वे पर सिफारिष करना ये दोस्त। दोनों ही प्राकलन समिती का अर्थ है, तो इस प्रेस्ण का राइट आंसर हो जाएगा B और C दोनों, तो इसमें D नंबर का उप्सन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लोग सभा के सदश्यों में से ही चुने जाते हैं तो इस प्रेशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है बी नंबर का उप्षन लोग सभा के सदश्यों में से ही चुने जाते हैं प्राकलन समिति के सदश्य बी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा तेरा नमर का प्रशन है इसमें दिखे निमनलिकित में से वह समिती कौन सी है जिसमें राजे सबा का कोई सदस्य नहीं होता तो मैंने अभी आपको बताया प्राकलन समिती में कुल 30 सदस्य होते हैं और 30 के 30 है वो लोक सबा के होते हैं क्योंकि इसमें राजे सबा का कोई सदस्य है वो सामिल नहीं किया जाता तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है लोक लेखा समिती प्राकलन समिती इस प्रशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा प्राकलन समीती में कोई भी सदस्य है वो राज्य सभा का नहीं होता ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा A number का option बिल्कुल सही उत्तर लोक लेका समीती के अंदर क्या होता है लोक लेका समीती के अंदर 15 सदस्य तो दोस्तों लोक सभा में से होते हैं और 7 सदस्य हैं वो राज्य सभा में से होते हैं ठीक है यह आपको इसमें याद रखना है तो इस प्रैसन का right answer A number option ब्राकलन समीती चोज़र नमर का प्रैसन है इसमें देखे निम्न लिकित में से संसद की वह इस्ताई समीती कौन सी है जिसमें राज्य सभा के सदस्य सामिल नहीं होते हैं तो मैंने अभी आपको बताया दोस्तों यह प्रांकलन समीती है यह इस्ताई समीती है और इसमें राज्य सभा के सदस्य सामिल नहीं होते हैं तो इसमें B number का option सही उत्तर हो जाएगा प्रांकलन समिती आगे देखिए पंदरा नमर का प्रेशन है लोक लेखा समिती में कुल सदस्य होते हैं मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों पंदरा सदस्य तो इसमें लोक सबाके होते हैं ठीक है पंदरा सदस्य लोक सबाके और साथ सदस्य हैं वो दोस्तों राज्य सब के होते हैं तो इस प्रस्वन का राइट आंसर कितना हो जागा 15 अरशाथ कि कंच अदय होते हैं 22 यानि कि लोक लेका समीति मेर कुल 22 सदस्य होते हैं अगे देखिए इसमें 16 नमर का प्रस्वन लोक संद hommes काondra के कर्मस। कितने कितने सदस्य होते हैं मैंने अभी आपको बताया था 15 सदस्य लोक लेखा समीति के लोक सबा में से और 7 सदस्य हैं वो राज्य सबा में से सामिल होते हैं तो इसका राइट आंसर C नमबर का ओप्शन विल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 15 और 7 17 नमबर का प्रशन है लोक लेखा समीति के सदस्य दोस्तों संसद के दोनों सदनों में से चुने जाते हैं मैंने अभी आपको बताया 15 सदस्य लोक सबा, 7 सदस्य राज्य सबा यानि कि दोनों सदनों से चुने जाते हैं तो इसमें A नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अठारा नंबर का प्रेशन है लोक लेखा समीति में लोक लेखा समीति में देखिए 15 सदस्य लोक सबा से और 7 सदस्य राज्य सबा से लिये जाते हैं तो C नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएग आगे देखे दोस्तों इसमें गुनिस नमबर प्रैसन है इसमें देखे भारत में संसदिय समीतियों में से निमन में से कौन सी एक विभागिये वे और एनियमितताओं पर निगरानी रखने के लिए रखवाले कुत्ते का खारिय करती है बहुत ही अच्छा प्रैसन है भारत में संसदिय समीतियों में से निमन में से कौन सी एक विभागिये वे और एनियमितताओं पर निगरानी रखने के लिए रखवाले कुत्ते के समान कारिय करती है तो दोस्तों वो समिती कौन सी है तो वो है लोक लेखा समिती, C नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए 20 नमबर का प्रेशन है, सारवजनिक लोक लेखा समिती में राज्य सबा के कितने सदस्य होते हैं तो राज्य सबा के दोस्तों इसमें सात सदस्य होते हैं, तो इस प्रेशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है इसमें ए नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा next 21 नमबर प्रेशन हैं इसमें देखिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक द्वारा प्रस्तुत पर्ति वेदन के आधार पर कोन समिती कारे करती हैं? बहुती अच्छा प्रस्ण है बारत के नियंत्रक एवं माहलेखा परिक्षक द्वारा प्रस्तुत पर्तिवेदन के आधार पर कौन सी समीति कारे करती है तो दोस्तों लोक लेखा समीति कारे करती है बी नंबर का उप्षन इसका बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा 22 नंबर का प्रस्ण है परंपरा के अनुसार निम्न में से किस समीति के अध्यक्स पद पर विरोधी दल के संसद सदस्य को नियुक्त किया जाता है तो यह किया जाता है दोस्तों इसमें लोक लेखा समीति के तो इसका राइट आंसर इसमें ए नंबर का उप्षन बिल्कुल से यानि कि विपक्सी दल के सधस्य को दोस्तों इसका अद्द्यक से नियुक्त किया जाता है ठीक है तो इसमें यह नमबर उप्शन सही उत्तर हो जाएगा लोग लेखा समीति का 23 प्रेस्ट नहें किस संसद्य समीति को प्रांकलन समीति की जुडवा बहन कहा जाता है किस संसद् से और प्रांकलन समीति की जुडवा बहन है वो दोस्तों लोग लेखा समीति को कहा जाता है तो इसमें डी नमबर का उप्शन विल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 24 नमबर प्रेस्ट निमनलिकित में से वह प्रादिकारी कौन सा है जो भारत की समेकित निधी से राज्यों के राजस्व साहता अनुदान पर लागू होने वाले सिद्दान्तों की सिफारिस करता है तो दोस्तों वह प्रादिकारी कौन सा है यह अपने को इसमें बताना है तो वो है लोग लेखा समीति ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प नियंत्रक एवं माहलेखा परिक्षक की रिपोर्टों की समिक्ष्या करती है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें लोग लेखा समीति डी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा लोग लेखा समीति 26 नमबर का प्रेस्थन है इसमें दे तीनों समीतियां है ये दोस्तों विश्यागत समीति है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर का उप्शन उपरवक्त सभी आगे देखिए 27 नमबर प्रेस्थने निमनलिकित में से किस समीति में लोग सभा के 15 एवं राज्य सभा के साथ सदस्य होते हैं निमनलिकि में से किस समीति का कोई सदस्य कोई मंत्री नहीं हो सकता तो देखिए दोस्तों यहां पे बहुत ही अच्छा प्रस्थन है तो देखिए प्राकलन समीति लोक लेका समीति सरकारी उपकरम समीति तीनों समीतियों का कोई भी सदस्य है वो मंत्री नहीं हो सकता तो इसका लोकसभा अद्यक्स किस समिती का पदेन अद्यक्स होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो, नियम समिती, ठीक है, नियम समिती का अद्यक्स है, वो दोस्तो, लोकसभा अद्यक्स होता है, कौन होता है, लोकसभा अद्यक्स है, तीस नमबर का प्रेस्न सकती है विदे को पर परवर्थ समीतियों में सदश्यों की अधिक्तम संक्या कितनी हो सकती है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोई निस्षित नहीं है कोई निस्षित नहीं है तो इसका डी number option बिल्कुल स्यूत्तर हो जाएगा 31 अनुसूचित जाती और अनूसुचित जाथी और जनजाथियों की कल्यान समद्धि समीति में लोकसभा एवम राज्यसभा के करमस है तो कितने सदस्य होते हैं तौ देखे इसका राइट अंसर हो जायगा बीस तो इसमें लोकसभा के और दस हो राज्यसभा के होते हैं तो इसका right answer इसमें B number का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखे संसद के समीतियों के सदसे दोस्तो अध्यक्स द्वारा न्यूक्त किये जाते हैं अत्वा सदन द्वारा अपने सदस्यों के मद्दे से निर्वाचित किये जाते हैं तो देखे विदी निर्माण की प्रकिरिया को तेज करना तकनिकी और उलजे हुए विदेव को पर विशेश रूप से विचार करना तीसरा है संसद के सदनों द्वारा विचार करने के पूर्व विध्यक का परिक्षन करना तो इसमें तीनों ही सही है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरौक्त है सभी डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए संसद्य समित्य में लोकसबा तथा राजसबा के सदस्यों की संख्या करमसा होती है तो लोकसबा में से दोस्तों 30 और 15 है वो दोस्तों राजसबा में से लिये जाते हैं तो टोटल हो गए कितने 45 तो अपना ए नंबर उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए कुल 17 संसद्य समित्यों में से कितने समित्यों के अध्यक्स लोकसबा के सदस्यों होते हैं यहाँ पे देखे, 17 संसद्य समीतियों में से कितने समीतियों के अध्यक्स लोकसभा के सदस्य होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है इसमें 11 समीतियों के अध्यक्स है, वो लोकसभा के सदस्य होते हैं, तो इसमें right answer हो जाएगा C number का option इसका बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा 37 number प्रेशन है इसमें देखिए संयुक्त परवर समीती में कितने सदस्य होते हैं तो दोस्तो 45 सदस्य होते हैं संयुक्त परवर समीती में C number का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखिए संयुक्त परवर समिती में लोकसभा एवं राज्य सबा के सदश्यों की संख्या करमसे कितनी होती है तो दोस्तों कितनी होती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 30 लोकसभा से और 15 राज्य सबा से ए नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए निम्न में से कौन समिती विबिन विश्यों पर चर्चा के लिए समय का निर्धारन करती है तो वो है दोस्तों कारिये सलाकार समिती D number का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा 40 number प्रस्थन है लोक लेखा समिती अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है लोक लेखा समिती अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है तो ये दोस्तों लोक सबा के अध्यक्स को अपनी रिपोर्ट है वो प्रस्तुत करती है तो इसका right answer हो जाएगा वो है इसमे बी नमबर का option बिल्कुल सेयुत्तर हो जाएगा ठीक है देखिए दोस्तों आगे अब 41 नमबर का प्रेशन है सुची first और सुची second दे रखा है दोस्तों अपने को यहाँ पे क्या करना है सुमेलित करना है ठीक है देखिए सुची first में दोस्तों संसद्य समीती है और सुची second में कारिये है यान कि कौन सी समीती का क्या कारिये है वो अपने को बताना है देखिए परवर समीती परवर समीती का कारिये क्या है तो वो है वित की समिक्षा करना ये दोस्तो परवर समीती का कारिय है और लोक लेखा समीती का कारिय क्या है तो वो है सरकारी पैसा सही डंग से खर्च हुआ है या नहीं इसकी परिक्षा करना ये लोक लेखा समीती का कारिय है और प्रांकलन समीती का कारिय क्या है तो वो है विभाग में सोरी बजट में विभ बजट में विभागिये वेकी जाच करना तो इस प्रेशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दो तीन एक यानिकी डी नंबर का ओप्षन इसका बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखिए लोक लेखा समीतिया अपनी रिपोर्ट है वो किसे सोबती है तो वो अपनी देक्स को सोबती है बी नंबर का ओप्षन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा 43 नंबर प्रेशन है निम्न में से कौन सा सहरवजिनिक वेपर संसद्य नियंतरन का अंग नहीं है तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है इसमें नियंतरक भारत का नियंतरक हैं वो संसद्य नियंतरन का अंग नहीं है तो इसमें वी नंबर का ओप्षन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखिए प्राकलन समीति के सदस्य प्राकलन समीति के सदस्य है वो दोस्तों केवल लोक सबा से ही चुने जाते हैं कितने सदस्य होते हैं प्राकलन समीति म और महालेखा परिक्सक किसके लिए एक मित्र दार्शनिक और मारक दर्सक के रूप में कारे करता है भारत के महानियंतरक एवं महालेखा परिक्सक किसके लिए एक मित्र दार्शनिक और मारक दर्सक के रूप में कारे करता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तो लोक लेखा समीति एक नमबर का उप्शन बिलकुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे भारत में संसद की वितिये समीतिया निमनिमेश्य कौन सी है तो भारत में संसद की वितिये समीतिया है वो कौन कौन सी है तो देखिए हैं पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो वो है दोस्तो इसमें देखें लोग लेखा समीती प्राकलंग समीती और लोग उप्करम समीती ये दोस्तो संसद की वितिय समीतिया हैं तो इसका right answer हो जाएगा तीनो ही सही है तो इसका d number का option बिलकुल सहुत्तर हो जाएगा यानि की कौन सा क्युशन था हो यह रहा ठीक है D-number का option इसका बिलकुल सेयुत्तर हो जाएगा आगे देखे 47 नमबर प्रेस्ने NPC निमन लिखित में से कोन तदर्थ समीति है तो तदर्थ समीति है वो दोस्तो कौन सी है तो वो है दोस्तो इसमें परवर्थ समीति है यह तदर्थ समीति है D-number option सहयुतर आगे देखे किस समित्य को इस्ताई मित्वेता समित्य भी कहा जाता है तो यह कहा जाता है दोस्तों कौन सी समित्य को बताईए तो वो है प्राकलन समित्य को दोस्तों इस्ताई मित्वेता समित्य भी कहा जाता है तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था 30 सदस्य होते हैं प्राकलन समीति में तो इसका C नंबर उप्षन सहीटर आगे देखें 50 नंबर प्रेशने 30 संसद ये प्राकलन समीति संसद के किस सदन की समीति है तो वो है लोकसर बाकी तो इसमें ये दोस्तों मैंने आपको जो प्रेशन करवाए हैं ये पूरे भारत वर्ष में जो चाहें वो यूपी में लगी हो चाहें वो बिहार में लगी हो चाहें वो मद्य प्रदेश में लगी हो चाहें वो करनाटक में लगी हो चाहें वो कहीं पे भी लगी हो उन सभी परिक्षाओ में ये प्रेशन पूछे जा चुके हैं इसलिए बहुत ज्याद मैंतोपुन है तो दोस्तों अगर आपने पिछली जो 20 कलासे हैं जो पॉल्टिकल साइंस के जो 20 चेप्टर हैं वो मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है अभी तक ठीक है और आज अपना 21 नंबर का चेप्ट कलासे हैं वो जरूर देखिए और पॉल्टिकल साइंस में दोस्तों आपका एक भी प्रस्न है वो गलत नहीं होगा अगर आप ये 20 कलासे हैं वो देख लेते हैं तो दोस्तों अरद्यारे सेकीटिवी के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन को दबा लाइक और अपने दोस्तों के पास में सेयर जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत